आदर नियत्यक जी आपकी कुशलता और इमान्य सांसदों की जागुरुक्ता उन्स सबका सयुक्त प्रयास मैं कह सकता हूँ कि जिसके कारण सत्रवी लोगसभा की प्रोडक्टिविटी करीब करीम 97 परसंट रही है 97 परसंट प्रोडक्टिविटी अपने आप में प्रसंदता का विशय है लेकिन मुझे विश्वास है कि आज जब 17 लोगसभा कि हम समाप्ति की तरफ बढ़ रहे हैं तब एक संक्र पर लेकर का अठारवी लोगसभा प्रोड़क्टिविटी वाली हमारी और उसमें भी साथ सत्रम सव प्रतिशत से भी ज़्यादा प्रोड़क्टिविटी वाले यह भी अब मैंने देखा आप ने रात रात बैट बैट करके भी और सांसुदों के मन के बात को आपने सरकार के धान में लाने का भरपूर प्रयास किया मैं इन सभलता के लिए सभी मानने सांसुदाओ का और सभी फ्लोर लीडर्स का भी रुदैस्चाभार और भिलंदन व्यक्त करता हुए पहले सत्र में, सत्रवी लोगसभा के पहले सत्र में, दोनों सदन ने तीस विध्यक पारिद की थे, यह अपने आप में रेकोर्ड है और एक नएने बेंचमार्क, सत्रवी लोगसभा ने बनाए है, आधनी अधिक जी, हाजहादी के पच्चतर वर्ष, पुरा होने का उत्सव, हम सब को कितना बड़ा सवभागी मिला कि ऐसे आउसर पर हमारे सदन ने अत्यन्द भातूर कामों को नेत्रुत्व किया, हरस्थान पर हुआ, शायद ही कोई सामसोद ऐसा होगा, कि जिसने आध्यादी के पच्चतर वर्ष को लोगसभा बनाने में अपने अपने ख्षेतर म भूमी का दानों की होगी, यानि सच बुच में आज हादी के पच्चतर वर्ष को देश ने जी भरकर उत्सव से बनाया और उसमें हमारे मानने सामसोदों की और इस सदन की बहुत बड़ी भूमी का रही है, हमारे समिधान लागू होने के पच्चतर वर्ष ये भी अवसर इसी समय इसी सदन को मिला है, इसी समी मानने सामसोदों को मिला है और समिधान की जो भी जिम्मिवारिया उसके शिरुवात इहां से होती है और उनके साथ जुड़ना आई अपने आप में बहुत बड़ी प्रेरख है, आदर यह देख जी, इस कारकाल में बहुती रिफॉर्म्स हुए है, और गेम चेंजर है, 21 सदी के भारत की मजबूत नीव, उन सारी बातों में नजर आती है, एक बड़े बड़लाव की तरफ तेज गतिशे देश आगे बड़ा है, और इसमें भी सदन के सभी साथियों ने भहुती उस्तम मारदर्शन किया है, अपनी हिसेदारी जताई है, और देश हम संतोष से कह सकते हैं, कि हमारी अनेक पीडिया जिन बातों का इंतजार करती थी, ऐसी बहुत से काम, इस सत्रहभी लोग सभागे माध्यम से, पूरे हुए, पीडियों का इंतजार खत्रों हुआ है, अनेक पीडियों ने, एक समिधान, इसके लिए सपना देखा था, लेकिन हर पल वो समिधान में एक डरार दिखाई गेती थी, एक खाई ने जराती थी, एक रुकावत चूपती थी, लेकि इसी सदय ने, धारा तीन सो सट, आर्टिकल तीन सो सट, समिधान के पूर्ण रूप को, उसके पूर्ण प्रकास के साथ, उसका प्रगटी करण हुआ, और मैं मानता हूँ, जब समिधान के 75 वर्ष हुए है, जिन जिन महापुरुषण ने समिधान को बनाया है, उनकी आत्मा जहां भी होगी, जिरूर हमें आशिवाद देते होगे, ये काम हुदने पूरा देते हैं, कश्मीर के भी, जमु कश्मीर के लोगों को सामाजिक ज्ञाय से बंचीत रखा गया था, आज हमें संतोस हैं, कि सामाजिक ज्ञाय का जो हमारा कमिट्मेंट है, वह हमारे जम्मी कश्मीर के भाई भेहनों को भी, पहुँचा करके, हम आज एक संतोस के अनुरूती कर रहे है अधनिये अध्यक जी आतंकवात नासूर बनके देश के सीने पर गोलियां चलाता रहता था माभारती की धरा आए दिन रक्तरंजीत हो जाती थी देश के अनेक वीद होनहार लोग आतंकवात के खारण बली चड़ जाते थे हमने आतंकवात के विरुत सक्त कानून बनाए इसी सदन ने बनाए मुझे पक्का विश्वास है कि उसके खारण जो लोग ऐसी समस्याओं का जूजते हैं उनको एक बल मिला है मानसिक रुप के उनके जाना कॉंफिनस बढ़ा है और भारत को पुन रुप से आतंकवात से बुक्ति का उसमें एक ऐसास हो रहा है और वो सपना भी सिद्ध हो के रहेगा